चाचा जी ये आप क्या देख रहे हैं?
चाचा जी ये आप क्या देख रहे हैं?
मैं अपने शोध के संबंध में इस स्लाइड का अध्ययन कर रहा हूँ। ये संयुक्त माइक्रोस्कोप है इसकी सहायता से।
चाचा जी ये संयुक्त माइक्रोस्कोप क्या होता है?
संयुक्त माइक्रोस्कोप विभिन्न प्रकार के लेंसों से मिलकर बना होता है और इसमें छोटी वस्तु को बड़ा करके देखा जा सकता है।
चाचा जी ये लेंस क्या होते हैं?
लेंस एक ऐसा पारदर्शी माध्यम है जो दो गोली सतहों से ढका होता है और जिसकी सहायता से इन विभिन्न प्रकार की वस्तुओं को छोटा या बड़ा करके देखा जा सकता है।
चाचा जी इसमें लेंस क्यों लगा हुआ है?
देखो, इसमें छोटी चीज़ों को बड़ा देखने के लिए इसमें लेंस लगा हुआ है। जरा इसको देखो।
हाँ चाचा जी इसमें तो बहुत बड़ा दिख रहा है।
हम देखते हैं कि लेंस जो है वो अपवर्तन के सिद्धांत पर कार्य करता है। ये अपवर्तन क्या होता है? हमने पढ़ा है कि अगर प्रकाश एक सघन माध्यम से, ये ये विरल माध्यम है, विरल से अगर सघन में जाएगा, ये सघन माध्यम है, और ये जो है दोनों माध्यमों को विभाजित करने वाली रेखा है,
देखा है।
रेखा है।
सीमा रेखा है। अगर प्रकाश विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाएगा तो क्या होगा? ये जो लाइन है इसको क्या कहते हैं? अभिलंब कहते हैं।
अविलंब।
जो इस सीमा रेखा पे ये जो बाउंड्री वॉल है इसके ऊपर ये लंबवत है और ये सीधी ना जाके इसमें क्या होगा, अगर कोई और माध्यम ना होता, एक ही माध्यम होता, दोनों एक ही माध्यम होते तो क्या होता, ये प्रकाश सीधी रेखा में चला जाता।
सीधा।
लेकिन सघन माध्यम या माध्यमों में परिवर्तन होने के कारण क्या हुआ, ये प्रकाश अभिलंब की ओर मुड़ गया, है ना।
मुड़ गया।
और उसके बाद अगर मान लिया ये प्रकाश फिर यहाँ पर विरल माध्यम में जाएगा तो क्या होगा, यहाँ पर फिर एक अभिलंब होगा और प्रकाश अब की क्या करेगा, अभिलंब से दूर चला जाएगा।
अविलंब से दूर जाएगा।
तो हमने ये देखा कि प्रकाश जो है वो हमारा ये सीधी रेखा में न जाकर ये क्या हो रहा है, थोड़ा सा खिसक गया।
जी।
ये जो प्रकाश की किरण है ये थोड़ी सी हमारी खिसक गई।
खिसक गई।
ये तो हुआ जब हम एक कांच की पट्टिका लेते हैं, लेकिन जैसा हमने बताया लेंस में क्या होता है, लेंस में हमारा इस प्रकार का होगा, या हमारा लेंस इस प्रकार का होता है, ठीक है?
जी।
सामान्यतया यही दो प्रकार के लेंस प्रयोग होते हैं। इसमें माध्यम कैसे बदलता है? लेंस जो है कांच का बनता है, तो ये यहाँ पर वायु है और ये कांच की वजह से दो माध्यम हो गए, और इसी प्रकार यहाँ पर भी ये कांच की, कांच का बना है और ये दूसरा माध्यम है, तो यहाँ पर दो माध्यम हो गए।
जी। दो माध्यम हो गए।
अच्छा, लेकिन पट्टिका में, ये जो पट्टिका का उदाहरण हमने पहले लिया था, पट्टिका में और लेंस के कार्यविधि में क्या फर्क है? यहाँ पर दो माध्यम तो हैं अलग-अलग, दोनों उदाहरणों में दो माध्यम तो हैं, लेकिन इसमें विशेषता ये है कि जो इसका दो माध्यमों को जो, जो सीमा रेखा विभाजित करती है वो एक सरल रेखा है।
जी। सीधी रेखा है।
और यहाँ पर कैसे, किस प्रकार का है?
गोली है।
यहाँ पर गोली सतह है, और इस गोली सतह पर होने की वजह से प्रकाश या तो एक जगह एकत्रित होगा और या प्रकाश फैलता हुआ दिखाई देगा।
जी।
ये इन, ये जो प्रकाश का फैलना या एक जगह एकत्रित होना, ये किस चीज पर निर्भर करता है? ये इनके गोलीय पृष्ठ पर, ठीक है। और यही कारण है कि हम विभिन्न इन दोनों का उपयोग करते हुए, इन दोनों गुणों का उपयोग करते हुए हम लेंस का, की रचना करते हैं। ये हमारे पास ये जो माइक्रोस्कोप है, इसमें भी विभिन्न प्रकार के लेंस हैं। क्या तुम बता सकती हो रत्ना कहाँ हो सकते हैं ये लेंस?
चाचा जी इसमें यहाँ पर हो सकते हैं ऊपर।
देखो, इसमें तुम्हें दिखाई दे रहा है लेंस,
हाँ चाचा जी इसमें दो दो लेंस लगे हुए हैं।
इसमें दो दो लेंस लगे हैं। तो यहाँ पर हमने लेंसों के युग्म का प्रयोग किया है। यहाँ पर दो लेंस का युग्म का प्रयोग हुआ है, दो लेंस एक साथ लगाए गए हैं। और इसी प्रकार इसको क्या कहते हैं, ये सूक्ष्मदर्शी की नेत्रिका कहलाती है। इसी प्रकार ये जो अभिदृश्य लेंस है, इसमें जरा तुम देखकर बताओ रॉबिन,
चाचा जी इसमें भी दो लेंस का प्रयोग है।
दो लेंस का प्रयोग है, तो इसमें भी लेंसों के युग्म का प्रयोग हुआ है। तो जैसी आवश्यकता होती है उन इन लेंसों की आ, के आकार और इनके विभिन्न युग्मों का प्रयोग करके विभिन्न उपकरण बनाए जाते हैं।
जी।
अब तुम क्या ये जानना नहीं चाहोगे कि लेंस कितने प्रकार के होते हैं?
ज़रूर ज़रूर जाना चाहेंगे।
अच्छा, तो मैं तुम्हें बताता हूं। ये देखो मोना, तुम जरा देखकर बताओ ये कौन सा लेंस है?
ये ये चाचा जी ये बाहर की तरफ़ उभरा हुआ है।
उभरा हुआ है। जो ये बाहर की तरफ़ उभरा है, इसको क्या कहेंगे? उत्तल।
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 उत्तल लेंस कहेंगे। और जरा तुम रॉबिन देखकर बताओ ये कैसा लेंस है?
चाचा जी ये तो अंदर की तरफ़ दबा हुआ है।
जो ये अंदर की तरफ़ दबा है और इसके किनारे मोटे हैं, लेकिन ये अंदर की तरफ़ दबा हुआ है, ये लेंस जो है इसको अवतल लेंस कहते हैं।
अवतल।
अवतल।
ठीक है, इस प्रकार हमारी ये दो लेंस हो गए। इसी प्रकार देखिए ये जो है हमारे पास कैसा लेंस है, तुम देखकर बताओ। अब तो इसका नाम बता सकती हो, ये उत्तल लेंस है।
ये उत्तल है।
और इस इससे हम क्या करते हैं, छोटी चीजों को बड़ा करके देख सकते हैं।
इसको बड़ा देख सकते हैं।
ठीक है, इस प्रकार तुमने देखा कि जैसे चश्मे में रत्ना, इसमें जो नीचे का लेंस है वो क्या कर रहा है, वो नजदीक की चीजें पढ़ने के लिए है, है ना। तो इससे क्या करते हैं, ये इसको क्या, कौन सा लेंस कह सकते हैं, उत्तल लेंस। और जो ऊपर का लेंस है जिससे दूर की चीजें देखने के लिए है,
वो
वो अवतल।
अवतल लेंस होगा।
अवतल है।
तो बच्चों, मुझे ये लगता है कि तुम लोगों को ये लेंसों के आकार और इनके कार्य प्रणाली के बारे में पता हो गया होगा किस सिद्धांत पे ये कार्य करते हैं।
चाचा जी ये तो आँखों में भी होता है।
हाँ, आंखों में भी लेंस होता है। हमारी आंख जो है वो लेंस की तरह कार्य करती हैं और इनमें भी जो प्रतिबिंब बनते हैं, जो चीजें हम देखते हैं उनके प्रतिबिंब रेटिना पर बनते हैं। और प्रतिबिंबों का बनना हम लोग अगले बार इसको पढ़ेंगे।